दोस्तो स्टार प्लस पर परसारित हुआ काफी सदा लोग प्रेशो साथ निवाना साथ या तो आप सभी ने जरूर देखा ही होगा वही अगर बात करें शो के किरदारों की तो शो में आप सभी ने गोफी और राशी के किरदार को काफी सदा पसंद किया था वही शो में जहां एक तरफ गोपी वहु पॉजिटिव किरदार में नजर आई थी वही राशी नेगटिव किरदार निभाते वे नजर आई थी साथ ही फैंस ने भी दोनों के किरदारों को काफी सदा पसंद किया था वहीं शो में राशी की बेटे साहिट को भी बहुत ज़ादा प्यार दिया गया था लेकिन दोस्तों आज इस शो को आफ एर हुए काफी सदा समय बीद गया है साथ ही शो में नजर आए सभी कलाकार काफी सदा बदल भी गए हैं ऐसे में आज पेंच जाना चाहते हैं कि शो में राशी की बेटे साहिट के किरदार में नजर आए बाल कलाकार आज कहां है क्या करते हैं कैसे दिखते हैं इशान्त का जिनम 28 अप्रेल 2007 में मुंबई में हुआ था अगर बात करें इनके अभीने करियर की तो इन्होंने अभीने करियर की शुरुआद 2014 में टीवी शो साथ निभाना साथिया से कर दी थी जिसमें इन्हें मात्र 7 साल की उमर में साहिर का करिदार निभाते वे देखा गया साथ ही दर्शक ने भी इनके साहिर के करिदार को काफे ज़्यादा पसंद किया साथ ही अपने पहले ही शो से भानुशाली ने टीवी इंडस्टी में काफे ज़्यादा नाम कमाया जिसके बाद इन्हें बॉलिवुड की सुपर हिट मुवी बजरंगी भाई जान में भी अभीने करते हुए देखा गया वहीं लास्ट टाइम इशांत को शो संकर मोचन महाबली हनुमान में देखा गया था जिसमें इन्हें बाल हनुमान के किरदार में देखा गया साथ ही फैंस ने भी इनके इस किरदार को काफी सदा पसंद किया वर्तमान में इस शांत 13 साल के हो गए हैं साथ ही देखने में काफी सदा प्यारे भी लगते हैं साथ ही फिलाली टीवी इंडस्टी से दूर है और अपनी पढ़ाई पर फोकस कर रहे हैं तो दोस्तों आपको शुद साथ निभाना शातिया में राशी की बेटे आज कैसे लगे हमने कमेंट करके जुरूर बताईएगा और साथ ही और भी ऐसी वीडियोस के लिए हमारे वीडियो को लाइक शियर चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूले